हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रदीप कुमार और आप देख रहे हैं A B C four you YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Photoshop में hindi typing kaise kar सकते हैं। इस टॉपिक पे बहुत सारे ऐसे फ्रेंड हैं जिनका कमेंट आया था। मैंने कल लगभग तीन से चार घंटे आप सभी को कमेंट का रिप्लाई देता रह गया और सबसे जो ज़्यादा कमेंट आने वाला था वो hindi typing से रिलेटेड। तो इस वीडियो में मैं बहुत सारे ऐसे तरीके बताऊंगा जो कि आप अपना सकते हैं, उसमें से कोई भी तरीका। तो दोस्तों चलिए अब अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास Photoshop 7.0 है। अब भी हमारे पास सभी बताऊंगा, जैसे कि ये सी एस सिक्स में भी टाइपिंग करना बताऊंगा और जो सबसे लास्ट में बताऊंगा वो लगभग सभी कोई यूज करते हैं। तो आप लोग वीडियो को अंत तक देखिए। तो यहाँ से देखिए, सबसे पहले हम यहाँ से एक पेज ले लेते हैं और इसमें hindi typing, तो देखिए जिनको hindi typing नहीं आता है उनके लिए है, और जो लास्ट में मैं बताऊंगा वो hindi typing आपको सीखना ही पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ से सबसे पहले यूनिकोड के बारे में मैं, मैं बताना चाहूँगा। तो देखिए आपको यहाँ से जाना है गूगल में और translate dot Google dot com को ओपन कर लेना है। कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस आएगा और यहाँ से जो भी आप लैंग्वेज सिलेक्ट करना चाहें, ये नहीं कि हिंदी में ही, यहाँ बहुत सारे लैंग्वेज हैं, तो इसमें से आप अपने अनुसार इसमें से सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ से देखिए hindi typing है, इसमें हम सिलेक्ट किए, सॉरी हिंदी है लैंग्वेज, तो इसको सिलेक्ट कर लिए। और यहाँ आप जो भी टाइप करना चाहें, जैसे कि हिंदी में जो भी कुछ आप अपने अनुसार टाइप करना चाहें, जैसे कि मैं ये टाइप कर लेता हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो अगर हम इसको कॉपी करते हैं, पहले सिलेक्ट करेंगे राइट क्लिक करके और यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ से हम चलते हैं, ये जो हमने Photoshop 7.0 ओपन किया है, यहाँ से टाइप टूल सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से आप देखिए ब्लैक कलर हम सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ पेस्ट कर देंगे। तो ये देखिए दिख नहीं रहा है। तो दोस्तों ये आप कहेंगे कि यहाँ से बैकग्राउंड में कलर मैच हुआ है तो हम इसको ब्लैक भी कर लेते हैं, नहीं होगा मेरे दोस्त, ये तरीका गलत है। इसको आप डबल क्लिक करके यहाँ से भी आप कलर ओवरले देंगे तब पर भी इसमें कलर नहीं आएगा। आप यहाँ से कोई फॉन्ट भी चेंज कर लेंगे तब पर भी वो टेक्स्ट नहीं दिखाई देगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं एक और तरीका है, जैसे कि यहाँ से, सॉरी, यहाँ से हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे, ये जो टेक्स्ट है इसको कॉपी करेंगे और इसको जो कृति देव का यूनिफॉर्म कोड होता है उसमें हम चेंज करेंगे। तो जैसा कि हमारे पास ये खोल के रखा हुआ है, जैसा इसका साइट मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और यहाँ से देखिए हम टाइप करेंगे, जैसे कि पेस्ट कर लेंगे, यहाँ से पेस्ट कर लिए और उसके बाद इसको यूनिक कोड में कन्वर्ट कर लिए हिंदी, जो कृति देव का यूनिक कोड होता है उसमें। और उसके बाद हम इसको कॉपी कर लेते हैं। फिर हम यहाँ से क्या करेंगे, photoshop में आके पेस्ट कर लेंगे, तब पर भी ये नहीं दिखेगा मेरे दोस्त। और यही अगर आपको दिखाते हैं हम, जैसे कि photoshop सी एस सिक्स या फिर कोई सा भी आपके वर्जन है, लेटेस्ट photoshop का वर्जन है, उसमें आप ये काम करेंगे तो कोई सा भी वर्क करेगा, कोई भी तरीका वर्क करेगा। तो यहाँ से हम ये वाला जैसे कि पेज ओपन कर लिया और यहाँ से ये हम पेस्ट करते हैं तो ये देखिए आ गया। और जो हमने ट्रांसलेट के माध्यम से, गूगल ट्रांसलेट के माध्यम से टाइप किया है उसको भी हम कॉपी करके और यहाँ पेस्ट करेंगे तो भी आ जाएगा। तो इसमें photoshop 7.0 में ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। या फिर यहाँ से देखिए हमने गूगल इंडिक जो कीबोर्ड होता है जैसे कि लैंग्वेज, तो उसको भी मैंने डाउनलोड किया हुआ है। तो अगर आप photoshop में 7.0 में टाइप करते हैं तो वो नहीं होगा, और यही अगर आप दूसरा कोई वर्जन में टाइप करेंगे तो ये हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। और 7.0 में मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जैसे कि यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद एक पेज हम बना लेते हैं कंट्रोल एन करके, और यहाँ से हम टाइप करेंगे जैसे कि ये वाला, तो ये इसमें नहीं होगा। ये देखिए यहाँ से देखिए, जैसे कि हम अपना नेम ही लिख लेते हैं प्रदीप कुमार, तो ये देखिए नहीं हो रहा है। तो इस तरह से ये नहीं होगा दोस्तों, जैसे कि photoshop 7.0 में, दूसरा लेटेस्ट वर्जन में आप बना सकते हैं। तो 7.0 में एक ही तरीका है जो कि मैं अब बताना चाहूँगा। तो यहाँ से आपके पास जैसे कि आपके सिस्टम में अगर हिंदी फ़ॉन्ट है तो आप यूज कर सकते हैं, नहीं तो आप गूगल में टाइप करेंगे कृति देव, कृति देव टाइप करेंगे और यहाँ से बहुत सारे वेबसाइट आ जाएगा, किसी पे जाएंगे तो वहाँ से आप बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ दिया हुआ है। और यहाँ आपको लिखने में दिक्कत होगा, तो थोड़ा बहुत तो दिक्कत होगा, लेकिन आप सीख जाएंगे तो ये बहुत ही आसान है मेरे दोस्त। तो यहाँ से देखिए ये जो है आप देख सकते हैं, यहाँ जैसे कि इंग्लिश में भी दिया हुआ है और हिंदी में भी दिया हुआ है। तो इसमें आप क्या करेंगे, ये देखिए बहुत सारे हैं, यहाँ से देख करके टाइप कर सकते हैं। शुरू बार में दिक्कत होगा, अगर आपका हाथ बैठ जाएगा कीबोर्ड पे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। तो यहाँ से आप हिंदी फ़ॉन्ट डाउनलोड कर लीजिए और उसके बाद हिंदी फ़ॉन्ट डाउनलोड करने के बाद आप यहाँ से जो भी फ़ॉन्ट डाउनलोड किए हैं वो यहाँ शो करेगा, जैसे कि फ़ॉन्ट में। तो यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आप यहाँ से कोई सा भी पेज लीजिए अपने अनुसार। अब आप यहाँ से टाइप करेंगे तो वो टाइप होगा। जैसा कि मेरे पास अभी यही टूल सेलेक्ट है तो इसको हम ये करते हैं।
और अब हम टाइप करते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं ये हो गया और अपना नेम ही लिख लेते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो आपको यही करना होगा, इसके अलावा कुछ भी नहीं है मेरे दोस्त। कोई भी ट्रिक काम नहीं करेगा photoshop 7.0 में। करेगा जो लेटेस्ट photoshop का वर्जन है उसमें कोई भी ट्रिक काम करेगा, लेकिन 7.0 में नहीं करेगा। इसके लिए आपको हिंदी फ़ॉन्ट को टाइपिंग सीखना ही होगा। तो बस ये छोटी सी जानकारी आप सभी को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी टॉपिक के साथ।